महराश के राज़ितिक गलियारों में दाउद इबराहिम से एंसीपी के संबंदों की चर्चा दबी जुबान में होती रही है परन्तु ये पहला मौका है जब खुल कर बात सामने आई है दाउद के सहयोगी एकबाल मिर्ची और एंसीपी के प्रमुक नेता प्रफुल पटेल की कमपनी के बीच मुंबई में एक जमीन के समझोते का मामला तूर पकड़ रहा है विदानसबा चुनाव में ये मामला एंसीपी को भारी पर सकता है बीजिपी ने इस मुद्दे को राश्च सुरक्षा से जोड़ कर एंसीपी से पूछा है कि क्या ये सिर्फ जमीन का सौधा है या ये बात इससे कहीं अधिक थी बीजिपी ने कहा की अंसीपी ने तब प्रफुल पटेल और डीकंपनी को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है महराश्च की पूर्फ कॉंग्रेस, अंसीपी सरकार और केंडर की युपीय सरकार के समय में पटेल और डीकंपनी के आधमियों के बीच कारोबारी समझोता हुआ दाउद आतंकी सर्गना है आखिर उसका और NCP का क्या लिंग है भगवापाटी ने कहा कि देश दाउद इबराहिम और NCP के संबंधों को जानना चाहता है समपती के हलफ नामे पर प्रफुल पाटेल के हस्ताक्षर को देख कर कहा जा सकता है कि कोई लिंक जरूर है डील 2004 में शुरू हुई और 2007 में पूरी हुई इसका मतलब है कि इसके पीछे कोई ऐसी साजश थी जिस्ते महराष्ट्र और देश की सुरक्षा को खत्रा था बीज़ेपी ने सवाल किया कि क्या पटेल के इस सौदे की जानकाली ततकालीन प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग को भी थी और क्या UPA प्रमुक सोनिया गांधी ने NCP दाउद लिंक को छपाने की कोशिश की थी कॉंग्रिस का NCP से गड़बंदन है और NCP के अंडर वर्ड से संग पर्क है ऐसे में BGP ने कॉंग्रिस की अंतरे मध्यक सोनिया गांधी से पूछा कि क्या अभी भी उनकी पार्टी NCP से गड़बंदन जौरी रखेगी आरोप है कि प्रफुल पटेल के परिवार द्वारा प्रमोटेड कंपनी मिलेनियम डेवलपर्स और मिर्ची के नाम से कुख्यात दिवंगत एकबाल मैमन के बीच सोदा हुआ था इसमें मिर्ची और इस प्राइवेट कंपनी ने मिलकर 15 मंजली इमारत सेज़े हाउस बनाई थी मिर्ची की जमीन थी और बदले में 2007 में इमारत बनाने वाली कंपनी ने उसे 14,000 वर्ग फुट के 34 मंजल के फ्लैट दिये थे इडी का अनुमान है कि यहां के 3 फ्लैट बेच कर मिर्ची ने 2010 में दुबई के एक होटल खरीदा था इडी ने मिर्ची द्वारा अपराद के धन से कमाई 36 संपतियों को भारत संयुत अरब अमिरात और ब्रिटेन में चुनहित किया है प्रफुल पतेल और उनकी पत्नी मिलेनियम डेवलपर्स प्राइविट लिमिटेट के शेर होल्डर है इस इमारत की बारवी मंजिल पतेल और उनकी पत्नी की बताईचा रही है उधर NCP ने पूरे मामले को गलत बताते हुए कहा है कि पतेल परिवार ने इमारत निर्मान वाली जगा 1963 में गौलियर के महराजर से खरीदी थी 1978 से 2005 तक विभिन दाविदारों के कारण प्रॉपर्टी कोर्ट रिसीवर के पास थी और इस दोरान कुछ लोग अवैत तरीके से बहां बस गए थे जब बिल्डिंग बनी तो हाई कोर्ट के आदेश से उन लोगों को तीसरे माले पर बसाया गया सेजे हाउस किसी की व्यक्तिकत समपती नहीं है इस्तंबन में सारे दस्तावेज और कोर्ट ओर्डर सुरक्षित है